या आपने कभी अंदाजा लगाया है कि आप जिस जमीन पर खड़े हो उसकी रफ़तार क्या हो सकती है या फिर प्रत्वी एकदम से घूमना बंद कर दे मतलब आप जिस रफ़तार से घूम रहे हो जिसकी आपको भनक भी नहीं है उसी रफ़तार से आपको कोई धक्का दे दे तो आपका क्या होगा लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक हंबल रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सस्क्राइब करके बैल आकन को दबा करी जाईएगा तो चलते हैं वीडियो की और क्या आपको पता है कि हमारी प्रत्वी 1000 मिल पर अवर की स्पीड से घूम रही है 1609 किलोमीटर प्रति घंटे की रफतार से मतलब 460 मीटर पर सेकेंड लगबग आधे किलोमीटर पर सेकेंड की रफतार से लेकिन ट्रेन की स्पीड आपको बहुत जादा लगती है जबकि प्रित्वी 1609 किलोमेटर प्रती घंटे की रफतार से घूम रही है मतलब ट्रेन की स्पीड उस स्पीड के सामने एक चीटी की तरह है तो अगर प्रित्वी रुख जाए तो मुमेंटम के कारण आप हवा में उड़ जाओगे और कहीं दूर फिका जाओगे मुंबई से उड़ोगे और मनीपूर को लैंड करोगे वो भी बिना टिकेट के और आपके साथ साथ सारी बिल्डिंगे सारी गाडिया और सारे ऑबजेक्ट भी फिका जाएंगे और प्रत्वी पर जो भी उथल पुतल होगी वो सारी वेस्ट टू इस्ट होगी क्योंकि प्रत्वी वेस्ट से इस्ट की और घूम रही है समंदर का सारा पानी उथल पुथल हो जाएगा सारे देश में पानी ही होगा समंदर कुछ इस तरह से बट जाएगा कि साथ समंदर मिलके दो समंदर बन जाएगे और इसके कुछ महीने बाद जो लोग जिंदा बज भी गए तो वो प्यास से मर जाएगे क्यूंकि सारा पानी खारा हो चुका होगा और खाने के लिए अनाज भी नहीं होगा क्यूंकि 6 महीने धूप होगी और 6 महीने अंधेरा क्यूंकि धर्ती अब घूम नहीं रही है बस सूरज का चक्कर लगा रही है धर्ती अपनी मेगनेटिक फिल्ड लॉस कर देगी जिसके कारण धर्ती का ओजोन लेयर ब्रेक हो जाएगा और सन की रेडियेशन्स अर्थ पर आने लगीगी और लगबक 5-10 सालों में धर्ती पर कोई जीव नहीं होगा लेकिन आपको बता दू कि ये पॉसिवल तो नहीं है अगले 500 सालों तक तो बिल्कुल भी नहीं नासा ने प्रॉमिस किया है सच्छी तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी दबा देना जुड़े रहना इस चैनल पर मैं इसी तरह के फैक्स रिलेटर वीडियो इस चैनल पर लाता रहूँगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में